जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां चंद्रबदनी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आप सभी का पुनः अपने चैनल में chanderbadni bhakti ras पे चैनल के माध्यम से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आज हम बात करेंगे जो है makar राशि के जातकों के बारे में कि makar राशि के जातकों के लिए 9 फरवरी 2023 का दिन कैसा रहेगा, इस पे हम आज चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें, अपने इष्ट मित्रों के साथ वीडियो शेयर जरूर करें ताकि अधिक से अधिक लोग हमारे वीडियो से लाभान्वित हो सकें। और जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो जो है समय समय अनुसार आप तक पहुंचती रहे। तो बात करते हैं makar राशि के जातकों की। तो makar राशि के जितने भी जातक हैं उनके लिए 9 फरवरी 2023 यानी कि कल का दिन आपके लिए बहुत ही शुभ होने वाला है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो कल का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। पारिवारिक स्थिति आपकी बहुत सुंदर रहेगी। परिवार के सभी लोग एक साथ मिलजुल कर साथ रहेंगे और कल आप अपना कुछ समय परिवार वालों के साथ भी व्यतीत करेंगे। भाई बहनों के साथ आप उनके कार्यों में हाथ बटाते हुए कल जो है नजर आएंगे और घर की जरूरतों की जो घर की जो जरूरत का सामान है उसकी खरीदारी में भी कल आप व्यस्त रहेंगे। तो कुल मिला के कल का दिन पारिवारिक माहौल आपका बहुत ही शुभ रहेगा। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर थोड़ा सा आपकी बहस हो सकती है, लेकिन बाद में आपको पछतावा होगा। काम के बीच बीच में थोड़ा सा आराम भी आपको करना है और देर रात तक काम आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपको जो है कई स्रोतों से आर्थिक लाभ प्राप्त होगा, अनेकानेक स्रोतों से आपको जो है आर्थिक लाभ की प्राप्ति होगी। घरेलू जिंदगी में कुछ तनाव का भी थोड़ा सा सामना आपको करना पड़ सकता है और प्रेम जीवन जी रहे लोगों के जो लोग हैं, आ, makar राशि के जातक प्रेम जीवन जो जी रहे हैं वह अपने प्रेमी से कल मन की बात भी कह सकते हैं, जिससे काफी खुश भी आप नजर आएंगे। भाई के विवाह पर मोहर भी आपकी लग सकती है, जिससे परिवार में खुशियों का माहौल जो है वह दुगना बढ़ जाएगा और मांगलिक कार्यक्रमों का आयोजन भी आपके यहाँ होता हुआ दिख रहा है। माताजी को लेकर आप जो है ननिहाल घूमने भी कल जा सकते हैं। तो मन की शांति के लिए आप जो है अपना कुछ समय जो है मन की अगर शांति चाहते हैं तो आप अपना कुछ समय जो है वह धार्मिक कार्यक्रमों में व्यतीत करें या भगवान के मंदिर जाकर के भगवान की सेवा आप करें तो आपका जो है थोड़ा सा मानसिक तनाव जो है कम हो जाएगा।
मित्रों के साथ आप कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं और कल यानी कि 9 फरवरी 2023 को आप अपने लिए कुछ समय निकालेंगे जिसमें आप जो है अपने पसंदीदा कार्य जो हैं, जो कार्यों को आप पसंद करते हैं उन पसंदीदा कार्यों को करेंगे। तो समय निकाल करके आप अपने पसंद के भी कल कार्य करेंगे। तो कुल मिलाकर के makar rashi ke jatakon के लिए 9 फरवरी 2023 का जो समय है, दिन है, वह बहुत शुभ होने वाला है। अब बात करेंगे अंतिम में कि कौन सा उपाय करें जिससे जो भी थोड़ी सी विघ्न बाधाएं हैं वह विघ्न बाधाएं दूर हों और पूर्ण रूप से आपका दिन जो है मंगलमय हो। तो आपको क्या करना है कि प्रातःकाल स्नान करने के बाद गणेश जी का आपको पूजन करना है। गणेश जी को हरी दुबड़ा, हरा जो दुबड़ा है, दुर्वा जो घास होती है, ओम गंग गणपतये नमः बोल करके गणेश जी को 5, 7 या 11 बार आपको समर्पित करनी है। और गणेश जी का ध्यान करके जो भी कोई भी कार्य आप शुरू करें तो गणेश जी का स्मरण करते हुए उस कार्य को प्रारंभ करें तो भगवान गणपति के, के महाराज जी के आशीर्वाद से आपके वह कार्य निर्विघ्नता पर परिपूर्ण होंगे, ऐसा हमारा विश्वास है और भगवान गणेश जी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। तो यह उपाय आप जरूर करें और उसके बाद कोई भी कार्य आप प्रारंभ करें तो आपका दिन मंगलमय होगा। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। कृपया कमेंट के माध्यम से बताएं वीडियो आपको कैसा लग रहा है और माँ भगवती का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। जय श्री राधे, जय माता दी।